दोस्तों welcome to Pro News Zone और इस टेक सेशन में हम बात कर रहे हैं वन प्लस जो कि लॉन्च हो चुका है। Oneplus 9 जो अपने लेटेस्ट सेगमेंट, लेटेस्ट सीरीज़ में जो लॉन्च हुआ है OnePlus 9, 9 Pro और 9R। तो ये तीन जो फ़ोन है, तीन जो हैंडसेट है वन प्लस की जो ब्रांड है उसमें लॉन्च हुए हैं और इनकी जो प्राइस है थर्टी नाइन थाउजेंड से सिक्सटी नाइन थाउजेंड तक है इनकी प्राइस। अगर आप OnePlus 9 ले रहे हैं तो वन प्लस नोट जो नाइन सीरीज़ है वन प्लस की, उसकी जो बेसिक या फिर जो स्टार्टिंग जो रेंज है वो थर्टी नाइन थाउजेंड है। तो थर्टी नाइन थाउजेंड से ये फ़ोन स्टार्ट हो चुका है। अब आप देख सकते हैं कि ये फ़ोन कैसे हैं।
हेलो दोस्तों, और ये देख सकते हो आप OnePlus 9 जो ये सीरीज़ है जो कि लॉन्च हुई है आज ही। ये जो डिज़ाइन है थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट किया है पुराने वाले हैंडसेट से, थोड़ा क्या काफ़ी इम्प्रूवमेंट किया है। पहले वाले में जो कैमरे लगते थे वो साइड में तो होते थे बट वो इतने अच्छे नहीं दिखते थे। इसमें तीन कलर आपके पास मौजूद हैं, astral black, arctic sky, winter mist. ये काफ़ी अच्छा लग रहा है और इसका जो कैमरा है आपको अलग ही बड़े बड़े कैमरे दिख रहे हैं, आपको तो थोड़ा अलग ही एक लुक आ रहा है इस हैंडसेट में। और ये जो हैंडसेट है इसकी प्राइस है forty nine thousand nine hundred and ninety nine और ये जो बारह जी बी रैम वाला है वो है fifty four thousand nine hundred ninety nine, जिसकी में स्टोरेज आपको two fifty six G B का है। ये आपको अवेलेबल है वन प्लस की ऑफिशियल साइट पे, आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं या फिर अमेज़ोन पे भी आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। मोस्ट प्रोबेबली इसमें आपको सिक्सटी फाइव पावर वोट का पावर अडेप्टर मिल रहा है और जो सी टाइप की केबल है वो मिलती है इसमें एज़ यूजुअल। अब इस फॉर्म जो फ़ोन है, इस फ़ोन में हम और इसके फीचर्स जो हैं वो देखेंगे कि भाई इसमें आखिर ऐसा क्या और एक्स्ट्रा है जिसकी वजह से आप इसको ले सकते हैं। अगर आप वन प्लस एट यूज़ कर रहे हैं तो वन प्लस एट टी या फिर वन प्लस एट यूज़ कर रहे हैं तो आई थिंक कि इस फ़ोन को ना लें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि you know it कि ये लेटेस्ट फ़ोन है और फाइव जी भी है। तो वन प्लस एट टी जो आपने लिया होगा वो भी फाइव जी होगा, और फाइव जी अगर नहीं भी है आपका फ़ोन तो अभी उसकी ज़रूरत इतनी ज़रूरत है नहीं। ये विंटर मिस्ट में है, ये भी कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी प्रीमियम लुक दे रहा है। Dimensions sixteen centimetre, seven point three nine centimetre width है, थिकनेस पॉइंट एट वन सेंटीमीटर है और वेट वन एट्टी थ्री ग्राम है, जो कि एक स्टैंडर्ड है। इसकी जो डिस्प्ले है वो है six point five five inches का और रेजोल्यूशन जो है एस्पेक्शन रेशियो twenty is to nine और जो इसकी पी पी आई है डिस्प्ले की वो है four zero two. One twenty hertz की फुल एमोलेड है और P three cover glass Corning Gorilla glasses हैं।
अब इसमें सबसे मेन चीज़ है वो है ऑक्सीजन ओएस बेस्ड है एंड्रॉयड 11 पे, और जो स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है वो है eight eight eight, five G chipset है एक sixty, G P U Android six sixty और आठ जी बी और बारह जी बी के वेरिएंट में ये अवेलेबल है। मेन कैमरा जो है वो सोनी का है, सोनी का सेंसर है अड़तालीस मेगापिक्सल का, और ultra wide camper ultra wide campus camera जो है वो फिफ्टी मेगापिक्सल का है, जो कि काफ़ी एक इम्प्रूवमेंट है। मोनो कैमरा मेगापिक्सल दो है, तो इसमें टोटल तीन कैमरा है, डुअल एलईडी फ्लैश है। वीडियो आप इसमें एट के तक की रिकॉर्डिंग कर सकते हो। स्लो सुपर स्लो मोशन भी है इसमें, और वीडियो एडिटर इनबिल्ट भी है। बाकी फ्रंट कैमरा सिक्सटीन मेगापिक्सल का है। Connectivity four G band, G S M band, W C D M A, L T F D, five G, M M O, L T E, WiFi, two into two M I M O support है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू है, एन एफ सी एनेबल्ड है ये, जी पी एस है, ए जी पी एस है, चाइना का जो जी पी एस है बाइडू वो भी है, गैलीलियो गैलीलियो भी है। सेंसर्स है इसमें, इन डिस्प्ले फिंगर है, बीच में फिंगर में डिस्प्ले है, एक्सीलरोमीटर है, इलेक्ट्रिक कंपास है, गायरोस्कोप है, एम्बिएंट लाइट सेंसर है, proximity sensor, sensor core, flick detect centre sensor भी इसमें है। आपको इसके अंदर नॉर्मल हैंडसेट और उसके साथ जो चार्जर आता है वो मिलेगा। बाकी वो जो चीज़ें होती हैं लोगो टाइप की ये वो तो मिलेगा ही मिलेगा। डॉल्बी एटमो साउंड है इसमें, नॉइज़ कैंसिलेशन सपोर्ट है, डुअल स्टीरियो स्पीकर है। ये है वन प्लस। अब हम Oneplus 9 Pro का देखेंगे कि Oneplus 9 Pro जो है और नाइन आर, तो ये दो फ़ोन है। नाइन आर जो फ़ोन है वो थर्टी नाइन थाउजेंड से स्टार्ट है, मतलब फोर्टी थाउजेंड ही मान के चलिए आप। तो Oneplus 9R जो है वो स्टार्टिंग रेंज है, Oneplus 9 जो है वो स्टार्टिंग के आगे वाली रेंज है, Oneplus 9 Pro जो है वो उसकी सबसे ऊपर वाली रेंज है। One plus nine R five G है ये भी, इसमें भी आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का फ्लूइड डिस्प्ले है। इसमें आप वीडियो भी अगर देखें इसकी जो कि है one plus nine R five G, इसमें आपको कैमरे चार मिल रहे हैं Oneplus 9 के कंपैरिजन में। डिस्प्ले गेमिंग वगैरह में आप कर सकते हैं इसमें अच्छा, बट वही। और इसमें प्रोसेसर वगैरह कौन सा क्या है, इसमें लेक ब्लू कलर है, दो कलर इसमें साइड पे इनने डाले हैं। ये एक नया एंट्रेंट है। नॉर्मली वन प्लस टी में जो निकालता है Oneplus 9T, इसमें जो स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है वो एट सेवेंटी है क्वालकॉम का, तो प्रोसेसर ऑब्वियसली थोड़ा कम ही होगा।
जिस हम कुछ कह नहीं सकते प्रोसेसर के कंपैरिजन में। बाकी जो डिस्प्ले है वो Oneplus 9 के बराबर ही है, six point five five hertz का। चार्जिंग वगैरह सारी चीज़ें बाकी तो सेम है। वीडियो स्टेबलाइजेशन भी है इसमें, जो कि आजकल हर हाई एंड फ़ोन पे होता है। इसमें कैम कैमरास जो हैं वो आपको चार कैमरा दी गए हैं। बाकी जो वन प्लस है उसमें तीन, किसी में दो पहले के मोबाइल में जो दिए रहते थे। ऑक्सीजन ओ एस है इसमें जो बहुत फेमस है। ये है वन प्लस। इसकी जो बैटरी है वो forty five hundred mega hertz mega ampere की है। ओ sorry, forty five hundred milli ampere की बैटरी है इसमें। और इसमें जो है आपको थ्री पॉइंट फाइव गीगा हर्ट्ज़ की क्लॉक स्पीड है इसमें। ये है वन प्लस। स्पेसिफिकेशन अगर देखा देखा जाए, सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिकेशन अगर देखा जाए तो इसका जो वेट है वो छः ग्राम ज़्यादा है Oneplus 9 से। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास है इसमें। रैम इसमें आठ जी बी और आपको बारह जी बी दो वेरिएंट आपको अवेलेबल है इसमें। कैमरा जो है फोर्टी मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, सिक्सटीन मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है, मैक्रो लेंस है पाँच मेगापिक्सल का और मोनोक्रोम लेंस है दो मेगापिक्सल का। तो कैमरे इसमें चार आपको दे दिए हैं। इसमें वीडियो जो रिकॉर्डिंग है वो आप फोर के तक कर सकते हैं। फ्रंट कैमरा सिक्सटीन मेगापिक्सल है और सोनी का सेंसर है इसमें। सेंसर सारे जो नॉर्मल हैं वो सारे हैं इनबिल्ट, जीपीएस, ग्रोयोस्कोप, ग्रायोस्कोप। अब आते हैं सबसे कूल जो डिवाइस लग रहा है उसके ऊपर, जो कि है Oneplus 9 Pro। इसकी जो कीमत है वो आप देख ही चुके हो। कीमत जो है भाई इसकी कीमत जो है इसकी सिक्सटी नाइन थाउजेंड से स्टार्ट है। और इसमें सेम प्रोसेसर है जो नाइन में है। हेज़ल ब्लैड कैमरा है मोबाइल में। तो इसमें जो है कैमरे में इसमें फोकस किया गया है इस मोबाइल फ़ोन में। स्क्रीन वगैरह सारी चीज़ें जो है नॉर्मल जो वन प्लस में है वो ही हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। Hasselblad camera for mobile feature video, आप इसको अगर देखेंगे Images by Hasselblad ambassador. तो ये बेस्ट शॉट के लिए इसको मोर फोकस किया है। तो जो लोग कैमरा चाहते हैं ऑन द गो या फिर जो काफ़ी कैमरा फ्रेंडली होना चाहते हैं, तबड़ा कैमरा नहीं नहीं ले जाना चाहते हैं, उनके लिए इस फ़ोन को एक अलग सेगमेंट में रखा गया है। ये जो फ़ोन है OnePlus 9 Pro, इसका जो कैमरा आप देख सकते हैं, चार इसमें भी कैमरा दिए हैं, बट इसमें जो लुक है वो बहुत ही प्रीमियम लग रहा है। इसमें आपको अलग अलग कलर हैं, एक green stellar pink green, stellar black, morning mist, ये तीन कलर दिए हैं। और इसके जो वेरिएंट्स हैं eight G B and twelve G B variants आपको इसमें अवेलेबल हैं। इसमें आपको काफ़ी स्पेसिफिकेशन अगर इसके देखें हम, जिसके लिए फेमस है, तो इसका जो वेट है वो 193 है, जो कि लगभग 13 ग्राम हैवी है रियल OnePlus 9 से, और 10 ग्राम हैवी है, 10 ग्राम हैवी है OnePlus 9R से। इसमें आपको 120 हर्ट्ज़ की फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, कवर ग्लास कॉर्निंग गोरिल्ला है, hyper touch, reading night, vibrant colour, ये सारे फीचर्स आपको हैं। सोनी का 48 मेगापिक्सल का कैमरा है, main camera, ultra wide camera 50 megapixel का है। फिर टेलीफोटो कैमरा आपको मिलता है, वो है 8 मेगापिक्सल का, और मोनोक्रोम कैमरा है जो है 2 मेगापिक्सल का। डुअल एलईडी फ्लैश है इसमें, ऑटो फोकस, 8K तक वीडियो रिकॉर्डिंग। तो अगर आप जंप कर रहे हैं 5 या 6, वन प्लस फाइव या 6 से या 7 से, तो आप इसको देख सकते हैं, इसको ले सकते हैं। अगर आप एकदम आईफोन लेवल का फ़ोन कैमरा चाहते हैं, उस केस में अगर आप इसको सोच रहे हैं, इस फ़ोन के बारे में आप सोच रहे हैं, तो ये फ़ोन उस केस में आप इसको ले सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपके पास जो भी डिवाइस है आप वो ही रख सकते हैं।
इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद दोस्तों।